हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का Right To Know के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज के वीडियो में जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने ESIC का एक पोर्टल ओपन किया और इस पोर्टल में हर कुछ अब चेंज हो चुका है और चेंजेस के साथ भी काफ़ी कुछ ऑप्शंस को ऐड ऑन किया गया, रिमूव कर दिया गया। तो उसी एक ऑप्शंस को लेके जो काफ़ी इंपॉर्टेंट जो ऑप्शन ऐड ऑन किया गया है वो है अब आधार को आपके ESIC number के साथ लिंक करना अब जो है मैंडेटरी हो गया है। और अब आप बिना आधार कार्ड के किसी भी एम्प्लॉय को अब जो आईपी नंबर है वो आप जनरेट नहीं कर सकते हैं। तो इसी को अपडेट लेकर मैं आया हूं और जैसे ही इस पोर्टल पर आप जब एम्प्लॉयर अपने पोर्टल पर जब किसी भी एम्प्लॉय को रजिस्टर्ड करता है तो जब आप यहाँ पर रजिस्टर्ड न्यू एम्प्लॉय पर आप जाएंगे तो आपके सामने जो प्रीवियस पेज कुछ और तरीके से खुलता था, अब यहाँ पर employee registration with Aadhaar number जो है इस अकॉर्डिंग पेज आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि अब मैंडेटरी कर दिया गया है। और साथ के साथ यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जहाँ पर लिखा गया है do you want to register with Aadhaar number. तो यानी कि आप पे अभी फ़िलहाल ऑप्शन है कि आप अपने एम्प्लॉय को आधार के साथ आप रजिस्टर करना चाहते हैं या फिर नहीं। तो फिलहाल दोनों ही ऑप्शंस हैं। नो करेंगे तो आप कंटिन्यू चले जाएंगे। कंटिन्यू करने के बाद सेम प्रोसीजर आप जो फॉलो करते थे रजिस्ट्रेशन के लिए वही फॉलो अप करना है। अगर आप यस करेंगे तो उसके लिए आप देखेंगे कि जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं और कंटिन्यू करेंगे तो आपके सामने एक और पेज ओपन होएगा, जिस पेज पर आपको उस पर्टिकुलर एम्प्लॉय का आधार सीडिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, जहां पर आपको उसकी आधार नंबर जो है डालना है और व्यू कर देना है। तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर आप देखने को मिल जाएगी। और उसी के नीचे यहाँ पर आपको एक डिक्लेरेशन भी मिलती है जहाँ पर लिखा गया है view term and conditions, employees agree to term and conditions for registration and willing to share Aadhaar. तो किस किस जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं वो चीज़ें भी आप यहाँ पर देख लेंगे कि यहाँ पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस इंग्लिश और हिंदी दोनों में दी गई है। तो कहीं ना कहीं ये जो, जो टर्म्स एंड कंडीशंस आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर मैंने, अ, ब्रीफली दिखाया भी है। तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे जैसे पॉइंट नंबर वन है कि जो बायोमेट्रिक और, अ, वन टाइम जो पासवर्ड है वो आपके जो आधार नंबर जो, अ, प्रमाणीकरण प्रणाली के जो है उनकी एक तरह की पहचान के लिए ये इम्पोर्टेंट कर दिया गया है। सुशा-, सुशासन सुनिश्चित करने के लिए समाज कल्याण लाभों को जो है उनको रोकने के लिए, अ, डिजिटल प्लेटफॉर्म का समृद्ध बनाने का एक इनका जो है मकसद है। उसी तरीके से जितने भी आपके जो सरकारी, अ, काम हैं उनको कहीं ना कहीं आधार डेटाबेस के साथ उन्हें लिंक करना भी है और आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं सामाजिक सुरक्षा भी है और आपके आधार को साथ साथ आपके बैंक अकाउंट नंबर को भी लिंक करना यहाँ पर कहीं ना कहीं सारा सब कुछ इम्पोर्टेंट कर दिया गया है।
तो जैसे आप यहाँ पर थर्ड पॉइंट में देखेंगे कि आपका जो आधार है वो मतदान पहचान card, ration card, passport, driving licence, इन सबसे भी कहीं ना कहीं लिंकिंग है और जो कि आपको किसी भी बीमारी या किसी भी एक्सीडेंटल या फिर आप कह सकते हैं कि वृद्ध अवस्था में जो पेंशन या इसको लेके कोई भी चीज़ रिलेटेड है तो कहीं ना कहीं ये लिंकिंग रहेगी। तो आपको इसका एक तरीके से फैसिलिटी मिलने वाली है कि कहीं ना कहीं जो आपका डेटा मिसमैच हुआ करता था वो एक तरीके से मैच रहेगा और आप उस जो भी फैसिलिटी है उनको इजी अवेल कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये सब चीज़ करने के बाद, टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ने के बाद यहाँ पर आधार सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर पुट करने के बाद गेट ओटीपी करना है। ओटीपी आधार कार्ड के नंबर पर जाएगा, देन उसे पुटअप करने के बाद आप एम्प्लॉय को यहाँ पर रजिस्टर्ड कर सकते हो। अगर नो करेंगे, कंटिन्यू करेंगे और सेम पेज जैसे प्रीवियस खुलता था वो आप डाल सकते हैं। आपके पास दो ऑप्शंस आते हैं कि आप एम्प्लॉय को ESIC number के साथ रजिस्टर्ड करना चाहते हैं या फिर विदाउट ESIC number. तो ये सब प्रोसेस आप कुछ सेम है, बट अब आपके आधार कार्ड को यानी कि एम्प्लॉय के आधार कार्ड को मैंडेटरी कर दिया गया है ESIC के पोर्टल पर। तो एम्प्लॉयर को अब बिना आधार कार्ड के एम्प्लॉय को रजिस्टर्ड नहीं कर सकते। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगी होगी। अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।